hello everyone, मैं शुभम आप सभी लोगों का अपने चैनल HiFi Educator में स्वागत करता हूं। तो आज हम लेकर आ गए हैं Agriculture के मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। ध्यान दीजिएगा, ये क्वेश्चन आपके UPCATET, BHU, ICAR, JET agriculture entrance exam के लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। साथ में ये ध्यान दीजिएगा कि इसमें जो क्वेश्चन इन्वॉल्व किए गए हैं वो कुछ UPCATET के ओल्ड क्वेश्चन इन्वॉल्व किए गए हैं, इसलिए आप जो भी हमारे Agriculture के वीडियो देखते हैं उसमें UPCATET के ओल्ड क्वेश्चन 2016 से लेकर 2020 तक के इन्वॉल्व रहते हैं। तो आप वीडियो को पूरा देखा करिए, स्किप मत क्या करिए। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सो गाइस, पहला क्वेश्चन आपसे पूछा जाता है कि बताइए कि मछली का तेल में जो प्रचुर स्रोत होता है, सबसे ज़्यादा पाया जाता है, तो क्या पाया जाता है? तो पाया जाता है विटामिन्स। सबसे ज़्यादा विटामिन्स आप मछली के जो तेल में स्रोत होता है किसका? विटामिन्स का। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे पूछा जाता है कि बताइए कि ओलरीकल्चर में अध्ययन किया जाता है, तो ओलरीकल्चर में जब अध्ययन किया जाता है तो वो किया जाता है किसका? सब्जियों का अध्ययन किया जाता है। चलिए गाइस नेक्स्ट चलते हैं। नेक्स्ट में आपसे पूछा जाता है कि बताइए कि ग्रीन हाउस गैस है, तो ग्रीन हाउस जो गैस होता है वो सी एच फोर होता है, जो कि ग्रीन हाउस गैस के नाम से जाना जाता है। चलिए गाइस नेक्स्ट चलते हैं। नेक्स्ट में आपसे पूछा जाता है कि बताइए कि गन्ने में नाइट्रोजन स्थिरीकरण के लिए कौन सा जीवाणु उपयोग किया जाता है? तो आपको बता दूं एसिटोबैक्टर डायजोट्रोफिकस नामक जीवाणु उपयोग किया जाता है। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे पूछा जाता है कि बताइए कि कवकों के अध्ययन को क्या कहते हैं? तो कवकों के अध्ययन को कहा जाता है माइकोलॉजी। क्या कहा जाता है? माइकोलॉजी कहा जाता है। चलिए गाइस नेक्स्ट चलते हैं। नेक्स्ट में आपसे बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन पूछा जाता है, मादा बकरी को क्या कहते हैं? ध्यान दीजिएगा ये सारे क्वेश्चन बहुत ही इंपॉर्टेंट है, वीडियो स्किप करने की कोशिश मत करिएगा, ज़्यादा से ज़्यादा दस मिनट वीडियो चलेगी और आप देख के चले जाइए, आपको क्वेश्चन यहाँ बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट मिलेंगे। तो पूछा जाता है मादा बकरी को क्या कहते हैं? तो मादा बकरी को कहा जाता है नैनी। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन में आपसे पूछा जाता है कि बताइए कि किस पशु के दूध में लाइसोजाइम पाया जाता है? तो ऊंट ऐसा जो पशु है जिसके दूध में लाइसोजाइम पाया जाता है। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन में आपसे पूछा जाता है कि बताइए कि भारत के, भारत के किस राज्य में बर्ड फ्लू का पहला मामला प्रकाश में आया था? तो महाराष्ट्र, जिसे मुंबई कहते हैं, उसमें सबसे पहले बर्ड फ्लू का मामला आया था।
अगला नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे पूछा जाता है कि बताइए कि लाल रक्त कणिकाएं, लाल रक्त कणिकाएं जिसे आरबीसी कहा जाता है, का निर्माण होता है। तो लाल रक्त कणिकाएं का निर्माण जो होता है वो बोन मैरो में होता है। चलिए गाइस नेक्स्ट चलते हैं। नेक्स्ट से पूछा जाता है कि बताइए कि पल्स पोलियो टीकाकरण कार्यक्रम में कौन सा वायरस टीका प्रयोग किया जाता है? तो वो होता है जीवित वायरस का टीका। क्या होता है? जीवित वायरस का टीका होता है। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे गाइस पूछा जाता है कि डीएनए किससे निर्मित होता है? तो आपको बता दूं डीएनए जो निर्मित होता है वो होता है क्रोमेटिन से। किसके? क्रोमो अरे क्रोमेटिन से निर्मित होता है। चलिए गाइस नेक्स्ट चलते हैं। नेक्स्ट में आपसे पूछा जाता है बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट, कौन सी फसल कैमल क्रॉप के नाम से जानी जाती है? तो वो फसल होती है ज्वार, जो कि कैमल क्रॉप के नाम से जानी जाती है। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे पूछा जाता है कि पौधे नाइट्रोजन को किस रूप में ग्रहण करते हैं? तो पौधे नाइट्रोजन को एन ओ थ्री के रूप में ग्रहण करते हैं, जिसे नाइट्रेट कहते हैं। सो गाइस नेक्स्ट चलते हैं। नेक्स्ट में आपसे पूछा जाता है कि बताइए कि भारतीय मृदा में सर्वाधिक किस सूक्ष्म तत्व की कमी, जो पूछा गया भारतीय मृदा में सर्वाधिक किस सूक्ष्म तत्व की कमी किसमें पाई जाती है? तो भारतीय मृदा में जो सूक्ष्म तत्व की कमी जो पाई जाती है वो पाई जाती है जिंक की। ये थोड़ा सा मिस्टेक है, जिंक की कमी पाई जाती है। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे पूछा जाता है कि बताइए कि ब्यूफोर्ट स्केल होता है एक, ब्यूफोर्ट स्केल से क्या मापते हैं? तो ब्यूफोर्ट स्केल से जो मापा जाता है विंड प्रेशर और स्ट्रेन, विंड प्रेशर और स्ट्रेन मापते हैं। सो गाइस नेक्स्ट चलते हैं। नेक्स्ट में आपसे पूछा जाता है कि बताइए कि किसके छिड़काव से, किसके छिड़काव से गन्ने में शीर्ष प्रभाविता एपिकल डोमिनेंस अवरुद्ध की जाती है? तो वो होता है साइटोकाइनिन के छिड़काव से। किसके? साइटोकाइनिन के छिड़काव से। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे पूछा जाता है कि बताइए कि मृदा प्रबंधन योजना और प्राकृतिक घटनाओं के लिए कौन सा कंप्यूटर सॉफ्टवेयर उपयोग किया जाता है? तो वो होता है गोस-, गोसिस्म, गोसिस्म सॉफ्टवेयर होता है जिसका उपयोग करते हैं। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे बहुत ही अच्छा पूछा जाता है और हर बार पेपर में पूछा जाता है कि अम्लीय वर्षा के लिए कौन सी गैस उत्तरदायी है? तो अम्लीय वर्षा के लिए एस ओ टू और एन ओ टू गैस सबसे ज़्यादा उत्तरदायी होता है। और ध्यान दीजिएगा, अगर ये क्वेश्चन हमेशा आपके पेपर में पूछे जाते हैं। सो गाइस, अगर चैनल पे नए हैं तो सबसे पहले चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि यहाँ पे वीडियो Agriculture के, बॉटनी के, फिजिक्स के इंपॉर्टेंट मिलते रहते हैं। अगला पूछा जाता है, इन सिट्यू मृदा जल मापने के लिए सबसे उपयुक्त उपकरण कौन सा है? तो टीडीआर होता है। क्या होता है? टीडीआर होता है। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे पूछा जाता है कि बताइए कि किस कारण ग्रीन हाउस प्रभाव होता है? तो वातावरण में CO2 का स्तर जब बढ़ जाता है तो ग्रीन हाउस का प्रभाव होता है। चलिए गाइस नेक्स्ट चलते हैं। नेक्स्ट में आपसे पूछा जाता है कि बताइए कि भारत की औसत मानव श्रम है, तो औसत मानव श्रम होता है 0.1 किलो वाट होता है। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। पूछा जाता है कि बताइए कि भूमि की सतह से दो मीटर ऊंचाई पर वृक्षों को काटने की कला कहलाती है। तो वृक्षों को काटने की जो कला होती है वह भूमि की सतह से दो मीटर ऊंचाई पर, उसे कहा जाता है पोलार्डिंग। क्या कहा जाता है? पोलार्डिंग कहा जाता है। चलिए गाइस नेक्स्ट चलते हैं। नेक्स्ट में आपसे पूछा जाता है बताइए कि गेहूं के सुरक्षित भंडारण के लिए दानों में नमी की मात्रा होनी चाहिए। ये क्वेश्चन याद रखे रहिएगा, हमेशा पूछा जाएगा। दस से बारह प्रतिशत रहता है नमी। ये क्वेश्चन याद रखे रहिएगा, मैं हजार बार बोल रहा हूँ। सो गाइस हमने आज आपको बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन करा दिए हैं Agriculture के। ध्यान दीजिएगा, ये क्वेश्चन जो भी कराते हैं उसमें UPCATET के ओल्ड पेपर के क्वेश्चन इन्वॉल्व रहते हैं, इसलिए आप फालतू का पेपर मत खोजा करिए। यहाँ पे जितने भी क्वेश्चन मैं करा रहा हूँ ये सब ओल्ड क्वेश्चन रहते हैं उसमें, जो कि जिनकी संख्या जैसे एक पेपर में पच्चीस क्वेश्चन आ रहा है तो एक टॉपिक के पच्चीस क्वेश्चन इन्वॉल्व रहते हैं और बाकी न्यू क्वेश्चन रहेंगे जो कि आपके पेपर में पूछे जा सकते हैं, इसलिए आप पूरा वीडियो देखा करिए। तो चलिए गाइस फिर मिलेंगे एक नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। और हाँ, अगर चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब कर लें और लाइक कर लीजिए, और प्लीज़ अगर हो सके तो चैनल को शेयर कर दीजिएगा। तो चलिए फिर मिलेंगे एक नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।